Good morning India, स्वागत है road to hundred K G day thirty three में।
सो, इससे पहले मेरा वेट था पैंतालीस केजी और अब मैं सैंतालीस का हो चुका हूँ। सो, सबसे पहले मैं अपना वेट करके आप लोगों को दिखला देता हूँ।
Forty seven point eighty. So forty seven point eighty मैं टू केजी गेन कर चुका हूँ। टू केजी गेन करने में मुझको वन वीक लगे। weight gain का प्रोसेस बहुत ही स्लो, बट फिर भी मैं कंसिस्टेंट हूँ और खुद की गोल को लेकर के बहुत ही सीरियस हूँ। अब जो मुद्दे की बात है वो करते हैं कि मैं खुद का डाइट का वीडियो, खुद का workout वीडियो ये अभी अपलोड नहीं करूंगा। इसके पीछे का रीजन है कि मेरी भी खुद की ड्रीम वेट है। मेरा जो हाईएस्ट वेट है वो अपने लाइफ में बस सैंतालीस केजी, मैं सैंतालीस का आगे कभी गया ही नहीं। अड़तालीस उनचास मेरे बॉडी का वेट कभी था ही नहीं। सो, मेरा जो ड्रीम वेट है वो है कि मैं पचास केजी weight gain कर लूँ। ओके, आफ्टर पचास केजी मैं खुद का डाइट वीडियो और खुद का workout वीडियो शेयर करूंगा जो कि मुझको हेल्प कर रही है वेट को गेन करने में। सो, अब मैं आप लोगों को दो प्रो टिप देने वाला हूं। प्रो टिप जिससे कि आप अपने वेट को ड्रास्टिकली इंक्रीज कर सकते हो। पहला, जब भी आप लंच करते हो, ब्रेकफास्ट करते हो और डिनर करते हो और आपका पेट भर जाता है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो करनी है वो है always always thankful to the God. भगवान को और अल्लाह को हमेशा धन्यवाद करो इस खाने को देने के लिए और उनसे प्रार्थना करो कि ये फूड मेरे बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। मैं ये ऑलवेज करता हूँ। जब भी मैं खाना खाता हूँ मेरा पेट भर जाता है, पानी पी लेता हूँ, तो मैं ऑलवेज ये करता हूँ कि उनको थैंकफुल करता हूँ, thanks for the food. Tip number one. Pro tip number two, आप गेनिंग पे हो और बहुत ही ज़्यादा वीक हो, वेट आपका बहुत ही ज़्यादा अगर कम है, तो आपके लिए प्रो टिप ये है कि आपको जो मिलता है सो खा लो।
चावल खा सकते हो, दाल खा सकते हो, रोटी खा सकते हो, स्वीट्स खा सकते हो, लड्डू खाओ, पेड़ा खाओ, जो मर्जी आता है सो खाओ, जो भी मिलता है वो खाओ। एक चीज का जो ध्यान रखना वो है कि पेट हमेशा भरा रहना चाहिए, कभी भी एम्प्टी स्टोमक नहीं रहना है। उम्मीद करते हैं ये प्रो टिप आपको आज से पहले कोई भी कोई भी नहीं बताया होगा, कोई भी नहीं। मैं बता रहा हूँ, मैं खुद पे इस चीज़ को रेगुलेट करता हूँ। मैं अपने स्टोमक को कभी भी एम्प्टी नहीं रहने देता हूँ, एक्सेप्ट फॉर संडे। एक दिन ऐसा होना चाहिए जब आपका पेट थोड़ा सा खाली हो, बाकी की समय मेरा पेट ऑलवेज भरा रहता है। और टिप नंबर टू जो था वो था always thankful to the God. Okay, so video end करने से पहले बस एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि Road to hundred kg कोई मजाक नहीं है, ये एक सीरियस गोल है मेरा जो कि मैं पूरा करूंगा। इसे पूरा करने में मुझे मे बी थ्री ईयर लगे, फोर ईयर लगे और फाइव ईयर भी लगे, but I will not quit. Okay, so please इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने भाई को सपोर्ट करो। Thank you so much, bye bye.